नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश_कुमार_कुशवाहा। जैसा कि आपके बीच में लगातार मेरा वीडियो जाते रहता है, मैं जो भी बारे में करता हूं और जो संभव हो सकता है कि मैं यूट्यूब पर दिखाऊं, तो मैं पूरा कोशिश करता हूं कि आप लोग के बीच में वो चीज़ों को लाऊं। जो बकरी पालन में दो बिंदु बहुत बड़ा अहम है। एक तो आप चारा का व्यवस्था करना, जो बकरियां खाती है उनके लिए प्रॉपर रूप से आपको वो व्यवस्था करके रखना, ताकि आप एक वर्ष तक उसको खिला पाएँ, यानी ताकि सही से बकरी को आप पालन पोषण कर पाएँ। समय पर जो उनको भोजन मिलना चाहिए वो आपको देना है। और सबसे बड़ी बात है कि वैक्सीनेशन। अगर बकरी पालन कर रहे हैं, बहुत सारे बाड़ा का वीडियो आप देखे होंगे, जब यूट्यूब का वीडियो आप देखते हैं बकरी पालन का, तो कहीं ना कहीं आपका तो इसमें रुचि है, तो बहुत सारे बाड़े का आपने वीडियो देखा होगा, तो आपको बकरियां तो बहुत सारी दिखाई जाती होगी, आप देखते भी होंगे। और बच्चे जो छोटे बच्चे हैं वो बहुत कम दिखाई आपको देते हैं। तो कहने के मतलब कि फार्मर बहुत ही कम है, रियल जो फार्मर है वो बहुत कम है, ये बात सही है, क्योंकि उतना एक्टिव होना, उतना जानकारी रखना और जानकारी रखते हुए भी एक्टिव होना, यानी उतना मेहनत करना, सब लोग उतना कर नहीं पाते हैं और कहीं ना कहीं से उनको लॉस होता है। यानी बच्चे तो बकरियां जन्म देती है लेकिन बच्चे वो बचा नहीं पाते हैं। अभी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रहा है, जैसे कि आप देख रहे होंगे कि पसीना निकल रहा है। तो कितना भी मौसम कुछ भी हो, लेकिन आपको अपने सर्किल के रूप जो भी आपका काम करते हैं, जो भी आपका रूटीन है, उसका फॉलो करना है। बच्चे जब बकरियां चराई पे रहती हैं तो वो तो उनको काफ़ी वहाँ जगह मिलता है, खुले वातावरण में रहती है, तो बैक्टीरियल बीमारियों का उनको खतरा कम होता है एक हद तक। तो उनमें भी बीमारी आता है, लेकिन स्टॉल फीड में जब आप सघन पद्धति पे रखते हैं तो कम जगह में ज़्यादा संख्या में बकरियों को आपको रखना पड़ता है, तो वहाँ फिर बैक्टीरियल बीमारी आना आम बात है, वायरल बीमारी और बैक्टीरियल बीमारी आना आम बात है, क्योंकि एक दूसरे के मैगनी मूत्र का जो गंध होता है, जो जीवाणु पनपते हैं, उससे आप कितना भी सफाई रखेंगे तो फिर कुछ ना कुछ दिक्कत आता है। तो बच्चे जो छोटे बच्चे हैं वो मोर्टलिटी का शिकार हो जाते हैं, बच्चे नुकसान हो जाते हैं, यानी बच्चे जन्म लेते हैं और बच्चे लोग बचा नहीं पाते हैं। उसका सबसे बड़ा काम है इंट्रोटॉक्सिमिया यानी ET और TT यानी टेटनस। तो इंट्रोटॉक्सिमिया और टेटनस दोनों का कंबाइंड वैक्सीन आता है, ET plus TT। तो जब बच्चे आपके मेमने जो हैं 3 माह का हो जाएं तो टीकाकरण जरूर करें। जैसा कि देखिए मैं ये लेके आया हूँ अभी फ्रिज में से निकाल के। कोल्ड चेन मेंटेन रखना होता है, यानी देखिए ये बर्फ़ है, ये बर्फ़ आइस क्यूब है, और इसके साथ ये ET plus TT का ये वैक्सीन, ET plus TT का वैक्सीन है, है ना। तो इसका मैंने पहले यूज किया है, फिर यूज करने के लिए आया हूँ। कहने के मतलब कि इसमें आप यूज करने के बाद वापस कोल्ड चेन मेंटेन करके यानी फ्रिज में रख के दोबारा तिबारा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जब तक इसका डेट है, जैसे 7/2024 तक इसका डेट है। और बहुत लोग जो बोलते हैं कि इसका कितना रेट होता है, तो ये 210 रुपया MRP है, तो आपको MRP से 10 रुपया कम मिलेगा, ज़्यादा नहीं मिलेगा। बहुत तो कोई MRP पर ही देगा तो 210 पड़ेगा आपको। और ये 50 बकरियों का डोज है, यानी 100 ml है, यानी 2 ml प्रति बकरी सबकट यानी चमड़ी में दिया जाता है इसको, इस वैक्सीन को। और इस वैक्सीन से आपका बचाव होगा टेटनस से आपका बचाव होगा, और ET इंट्रोटॉक्सेमिया यानी फड़किया रोग जिसे बोलते हैं उससे बचाव होगा। अब मैं ये दो रोगों के बारे में आपको बता दूं ताकि आपके दिमाग में ये रहे कि ये रोग आखिर है क्या। इंट्रोटॉक्सेमिया जो रोग है, जिसे फड़किया रोग हम लोग बोलते हैं, बोला जाता है, इसमें बकरी का क्या होता है कि आंत में जहर फैल जाता है, आंत में जहर फैल जाता है, ये बैक्टीरियल रोग है। और बकरी के मुंह से कुछ झाग आता है, बकरी का कुछ पेट फूलने लगता है, बकरी चलते चलते लड़खड़ा के गिरती है, तड़पती है, और 8 से 12 घंटे होते होते बकरी का मौत हो जाता है। यानी एक लाइलाज बीमारी है जिसमें चाह कर भी आप इलाज नहीं कर पाते, बकरियां बच नहीं पाती। और इसका बस एक ही उपाय है कि आप इसका टीकाकरण समय से लगाएं, टीकाकरण करें तो बकरी कोई बीमारी नहीं होगा। ये हो गया। दूसरा है टेटनस। टेटनस में क्या होता है कि बकरी का शरीर पूरा अकड़ जाता है, शरीर धनुषाकार हो जाता है, यानी धनुष की तरह अकड़ जाता है। इसे धनुषा बीमारी भी बोला जाता है। इसमें बकरी अपना मुंह को चौक कर लेती है, यानी जबड़ा चौक कर लेती है, मुंह को बिल्कुल चौक कर लेगी, खोलती नहीं है जल्दी। ये हो गया। बकरी को बहुत तेज बुखार आता है, बकरी का पूंछ खड़ा हो जाता है, गर्दन बिल्कुल अकड़ जाता है। तो आपको इस बीमारी में ये भी बैक्टीरियल है और इस बीमारी में आपको वैक्सीन ही बचाएगा, और ऐसे बचाना मुश्किल हो जाता है। ट्रीटमेंट लक्षण के अनुसार डॉक्टर करते हैं तो 2% बचने का ही उम्मीद रहता है, बाकी नहीं बचा पाते हैं। तो समय पर टीका जरूर लगाएं। आज मैं टीका लगाने के लिए आया हूं। जो छोटे बच्चे हैं उनको मैं टीका लगाऊंगा। ये वैक्सीन का है कि जो 3 माह के बच्चे हो गए हैं, 90 दिन के बच्चे हो गए हैं, उनको टीकाकरण कर दें। तो 90 दिन के बच्चे को बिल्कुल टीकाकरण कर देना है। और जैसे कि अभी बाड़े में जो इससे पहले के बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे जो अभी इसको मैं लगाने जा रहा हूँ, इससे पहले के जो बच्चे हैं जिसे आप देख पा रहे हैं, इनका टीकाकरण हो चुका है। यानी बच्चे 4 माह से ऊपर अब होने जा रहे हैं तो इनका टीका लग चुका है और बिल्कुल बच्चे सुरक्षित हैं। टीकाकरण करने से ये हो जाता है कि हम ये जानलेवा बीमारी से हमने बच्चों को अपना बचा लिया, यानी फड़किया रोग यानी ET और टेटनस से हमने बचा लिया जिसका कोई इलाज नहीं था। तो इन बच्चों को लगा हुआ है, इनसे बड़े बच्चे हैं उनको भी लगा हुआ है, यानी कि जितने बच्चे बकरियों को आप देख रहे हैं जो सभी को वैक्सीन लगा हुआ है। मैं वैक्सीन में नहीं चूकता। इस तरीक़ा से बाड़े में जितने बकरियां हैं मेरे पास सबका वैक्सीनेशन लगा हुआ है। और ET plus TT का जो टीका है इसको प्रत्येक 6 महीने पे लगाया जाता है, यानी आप आज लगाए हैं तो हर 6 महीने पर लगाना है। तो अगर पहला बार आप लगाने जा रहे हैं ईटी का टीका, अगर अपने बाड़े में आप पहला बार बकरियों को लगाने जा रहे हैं तो एक बार लगाने के बाद, जैसे एक टीका आपने लगा दिया तो 2 ml प्रति बकरी लगाया जाता है इसे, चाहे बच्चा का वजन कितना भी हो, कम से कम 3 महीना का हो जाए वो, और 3 महीना होना चाहिए वजन जितना भी हो, और बड़ी बकरी चाहे जितना बड़ी भी हो, 2 ml ही लगेगा, 2 ml लगेगा और चमड़ी में लगेगा। और शुरू में अगर लगाने जा रहे हैं तो एक बार लगाने के बाद 21 दिन बाद दोबारा, यानी 21 दिन बाद इसका रिपीट डोज, यानी दोबारा डोज एक बार और 21 दिन बाद दें, जिसे बूस्टर डोज कहा जाता है। और उसके बाद जो बूस्टर डोज दिए थे उस तारीख से फिर 6 महीने पे, प्रत्येक 6 महीने पे आपको ये टीका लगाते चले जाना है, फिर बूस्टर की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगा। तो कहने के मतलब है कि 2 ml आपको प्रति बकरी देना है। तो जो छोटे बकरी है जो 3 माह की कम से कम हो जाए उसको आप दे सकते हैं। और इससे बाद जो भी कितनी भी बड़ी बकरियां हो, कितनी भी बड़ी बकरियां हो, आपको 2 ml ही देना है और प्रत्येक 6 महीने पे रिपीट करते चले जाना है। पहला बार लगा रहे हैं तो 21 दिन बाद इसका बूस्टर डोज कर दें। अब बूस्टर डोज से फिर 6 महीना जोड़ना है, उसके बाद प्रत्येक 6 महीने पे इसको देते चले जाना है, यानी वर्ष में 2 बार देना है। जो छोटे बच्चे हैं, जो दूधमुहे बच्चे हैं, या फिर जो बच्चे दूधमुहे हैं अभी बिल्कुल जन्म लिए हैं, और या फिर जो बच्चे कुछ बड़े हैं यानी 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन के हो गए हैं, उनको ये टीका नहीं लगेगा। उनको ये टीका बिल्कुल किसी भी हाल में नहीं लगाना है। जब तक वो 3 माह का ना हो जाए टीकाकरण आपको नहीं करना है। याद आपको ये रखना है दोस्त कि कभी भी वैक्सीन जो आप लगाने जा रहे हैं, वैक्सीन लगाने से पहले बकरियों को, बच्चों को जिन्हें आप लगाने जा रहे हैं उनका डिवॉर्मिंग जरूर करें। वैसे बकरियों को प्रत्येक 90 दिन पर डिवॉर्मिंग किया जाता है। तो अगर आप वैक्सीन लगाने जा रहे हैं और आपने 2 महीना पहले डिवॉर्मिंग किया है, यानी पेट के कीड़े की दवा दिया है, तो आप 3 महीना का इंतजार ना करें, उसे डिवॉर्म कर दें। यदि 1 महीने पहले आपने डिवॉर्मिंग किया है तो आप वैक्सीन कर सकते हैं, यानी 2 महीना हो गया है तो डिवॉर्मिंग कर देने में ही भलाई है। तो इस तरीका से टीकाकरण करने से आपका बचाव होता है। होता क्या है कि bakri palan लोग करते हैं, अपना सपना सजाते हैं, और अदर लोग तो शायद ना समझें, लेकिन जो फार्मर हैं, जो किसान हैं, bakri palan कर रहे हैं, वो बखूबी समझते हैं कि भले वो bakri palan कर रहे हैं लेकिन ये लाखों का व्यवसाय है, इसमें बहुत सारा पूंजी लगा हुआ रहता है। बकरियों का कीमत होता है, बकरियों का कीमत होता है, मैंने कहने के मतलब है कि एक एक बकरी आपको इतना कीमत की होती है जो आप अगर गांव में किसी आदमी को बोलें इस नस्लों के बारे में, इसका कीमत के बारे में, तो यकीन नहीं करेंगे, क्योंकि वो इस चीज़ के बारे में नहीं जानते हैं। लेकिन आप जानते हैं, आपका पूंजी लगा हुआ है। तो बकरियों को अगर आप समय से ये वैक्सीन अगर आप नहीं लगाते हैं तो जानलेवा बीमारी बिल्कुल होगा। खास करके अब बरसात आने वाला है तो FMD का टीका तो लगाना ही लगाना है, प्लस इस टीके को आप ज़रूर लगाएं। और बाड़े में आपका जितने आपने दुनिया सजाया है, इतना दिन में जो मेहनत करके आपने संख्या बढ़ाया है, आप 5 से या 10 से bakri palan के पास इतना संख्या है, तो आप मैंने कहने का मेरा मतलब है कि आप उसको 1 मिनट में या मैं कुछ अपना छोटा सा गलती के कारण बिल्कुल उसको विनाश के कगार पर आप जाते हुए नहीं देखना चाहते हैं, तो टीका ज़रूर करें। बरसात आने वाला है तो FMD के लगाएं। ET plus TT का टीका आपको लगा के रखना है, रेगुलर 6 महीने पर लगाते चले जाना है। प्रत्येक 3 वर्ष पर एक बार PPR का टीका लगता है, लेकिन सुरक्षा देखते हुए साल भर पे ही लगा दें। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखें। लेकिन मैं आज ET का टीका लगाना आया हूँ तो मैंने ET पर चर्चा किया। कभी भी जो वैक्सीन आप लगाते हैं तो वैक्सीन लगाने के लिए आपको क्या करना है कि 22 नंबर का नीडल का इस्तेमाल करें, सबसे बढ़िया रहेगा। 22 नंबर का नीडल देखिए, मैंने नीडल लेके रखा है, ये सभी 22 नंबर का नीडल है जो मेरे हाथ में देख रहे हैं, 22 नंबर का नीडल है, ठीक है ना। और यह सिरिंज हमने लिया है 3 ml का, चूंकि 2 ml ही दवा देना है तो 3 ml syringe से काम चल जाएगा। फिर एक बार रिपीट करूंगा कि बच्चा 3 महीना का होना चाहिए, वजन जितना भी हो या बड़ी बकरी जितना भी हो, 2 ml ही सबको लगेगा। तो एक बात आपको ध्यान रखना है, डिवॉर्म करके लगाना है, 36 घंटे पहले डिवॉर्मिंग जरूर करें। कभी भी बीमार पशु को वैक्सीन ना लगाएं। अगर पशु आपका बीमार है, बकरी बीमार है, तो बीमार बकरी को वैक्सीनेशन कभी ना लगाएं। आपको ध्यान ये रखना है कि बीमार पशु को वैक्सीन ना लगाएं, 3 माह से छोटे मेमने को वैक्सीन ना लगाएं और वैक्सीन बिल्कुल लगाएं। बहुत सारे लोगों का बहाना होता है कि मेरे एरिया में वैक्सीन नहीं मिलता। दोस्त, आपके एरिया में बहुत कुछ नहीं मिलता, फिर भी आप वो करते हैं। मैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा किसान के नाते और भाई के नाते कि यदि आप वैक्सीनेशन नहीं कर पाते हो, यदि आपके पास उतना समय नहीं हो, आपके एरिया में वैक्सीन नहीं मिलता हो और आप दूर से लाने का मैंने जहमत नहीं उठाना चाहते हैं, यानी मेहनत करना नहीं चाहते हैं, तो bakri palan से दूर रहें, आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। मैंने इस टाइप का वीडियो और भी बनाया है, तो कमेंट आया कि आप तो नेगेटिव बात बोलते हैं। भाई मेरे, सिर्फ पॉजिटिव बात बोलने से जीवन नहीं चलता, सच्चाई सुनना पड़ता है। उस समय कितना भी तारीफ़ कर दें, बकरी नहीं बचेगी बीमार हो जाने के बाद, तो उस समय आपको लगेगा कि काश मैं टीका लगा चुका होता तो मेरी बकरियां बचती। क्योंकि टीकाकरण अगर आप टोटल शेड्यूल फॉलो करते हैं तो हल्का सर्दी खांसी जुकाम होता है, उसको आप इजीली ठीक कर लेते हैं। और अगर वैक्सीनेशन वाली जो बीमारियां हैं, जैसे आज ET plus TT का भी बात कर रहा हूँ, इंट्रोटॉक्सेमिया और टेटनस का, तो ये हो जाने के बाद कोई विकल्प नहीं होता, इलाज का कोई पक्का उपचार नहीं है। डॉक्टर लक्षण के आधार पर उपचार करते हैं, 2% ही बचने का उम्मीद रहता है, 98% बकरियां मर जाती है। तो इनसे बचने के लिए, अपना नुकसान से बचने के लिए समय पर टीकाकरण जरूर करें, सुरक्षित रहें। नमस्कार दोस्तों, प्रणाम, धन्यवाद।